एक बेटे ने पिता से चाहा धन और दूसरे ने पिता को चाहा, पिता से चाहा, पिता को चाहा, कौन सा बेटा ठीक है, पिता से चाहने वाला या पिता को चाहने वाला, जोर से, पिता से चाहने वाला बड़ा नहीं हो सकता, पिता को चाहने वाला, भगवान से चाहने वाला ठीक नहीं हो सकता, भगवान को चाहने वाला ठीक है, भगवान से नहीं, भगवान को, से और को समझ लो, एक अक्षर के अंतर हैं, लेकन पूरा अर्च अलग है, मैया सो लो आप, द्यान दो मेरी मा, सो रही हो मेरी मा, अज़ हवा में आखे बंद हो रही हैं, सुदामा जी, द्वार पर खड़े हैं, और भगवान ने सुना, स्याम सुन्दर ने सुना, सुदामा दोड़ पड़े, मेरा मित्र सुदामा, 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 आवाज लगाई, दोड़ पड़े, सुदामा, कब से खड़े, उन्हें लगा, पतनी पहचानता है कि नहीं, सुदामा के बाद जाकर खड़े हुए पलट कर सुदामा जी ने देखा द्वारी कादीस वही गुंगराले से बाल वही सुन्दर सी छवी सुदामा चरणों में गिरने वाले थे भगवान ने उठाकर हर्दें से लगा लिया मित्र तुमारा स्थान मेरे चरणों में मेरे हिर्दें में तुमारा स्थान हिर्दें से लगाया द्वारी कादीस ने कनहिया ने कहा सुदामा तुमने बड़ी देर लगा दी आने में रोते हुए सुदामा ने का मित्र देर मैंने ने कनिया देर तुमने लगाई कबसे तुमारे द्वारे पर खड़ाऊ DAY पर तुम सुंते ही नहीं हो कबसे खड़ाऊँ तुम आते ही नहीं मैं आ गया मुझे देर लगई मित्र छमा करो चलो अब सुदामा जी ने का कहा ले जा रहे हो दर्शन करने आया दर्सन कर लिए अब जाने दो सुदामा भगवान बोले मैं तुम्हें कुछ देना चाहता हूँ सुदामा बोले नहीं मैं कुछ लेने नहीं आया आपको जो देना था दे चुके भगवान बोले मैंने अभी क्या दिया सुदामा ने कहा सारे संसार के आगे तुमने मुझे अपने गले से लगा कर जो मेरा सम्मान बढ़ा दिया है जो मुझे इज़त दे दी है वो सम्मान से बढ़ा और क्या हो सकता गोविंद, अब मुझे जो देना था वो तुम दे चुके, तुमने मुझे स्वीकार कर लिया, यही मेरी दौलत तुमने मुझे पहचान लिया ये मेरी दौलत और क्या दौलत चाहिए देखो जराए वो मुझे पहचान ले वसी दौलत तुम उनसे भीख मांगते रहते हैं अब सुदामा सोचो कुछ मांग लेते हैं कि का नहीं या मेरे घर में चार दिन से चू लाने जलता तो सुदामा का नाम जितने आदर से अहे लिया जाता है इतने आदर से ना लिया जाता यदि सुदामा जी ने कोई डिमांड रख दी होती मांगने वाला ना छोटा हो जाता